Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, how are you all? I hope you all are doing well. So RRB PO Mains में अभी सिर्फ वन वीक का टाइम बचा है, क्योंकि एक से दो दिन ट्रेवल वगैरह में चले जाते हैं, इसलिए मैं सिर्फ वन वीक को ही प्रॉपर लेके चल रही हूँ। तो इस लास्ट वीक में मैं क्या करने वाली हूँ वो आपको बताऊँगी, साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो अभी एग्ज़ाम में हेल्प करेंगे वो भी आपके साथ डिस्कस करूँगी। सो, सबसे पहले देखो, नया कुछ भी नहीं करना, मीन्स कोई ऐसा टॉपिक जो आपने आज तक कभी पढ़ा ही नहीं है, कभी टच ही नहीं किया, चाहे वो कोई भी सेक्शन में हो, तो वहाँ आपको अपना दिमाग नहीं लगाना कि मेरा ये रह गया, ये मुझे करना चाहिए या फिर ये मैंने छोड़ दिया, क्योंकि मेंस के पेपर में आपको सब कुछ नहीं करना, इसलिए अगर कुछ रह भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड पॉइंट है, मेन फोकस उन सेक्शन पे करो जहाँ से आप श्योरली मार्क्स निकाल सकते हो, क्योंकि इस बार सेक्शनल टाइमिंग है। तो अगर बात करें रीजनिंग एंड क्वांट की, तो वहाँ ऑलमोस्ट सभी लोगों के सेम ही अटेम्प्ट रहेंगे। और दूसरा ये वो सेक्शन है जहाँ जहाँ आप एक वीक में कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी वही मेहनत यहाँ पे काम आएगी, वही प्रैक्टिस काम आएगी जो आपने आज तक करी है, क्योंकि क्वांट एंड रीजनिंग दोनों ऐसे सेक्शन है जहाँ जहाँ पे आपको काफ़ी सारा प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं होता कि रातों रात चेंजेज आ जाते हैं। तो ये सब मैं आपको एक प्रॉपर एनालिसिस के बाद ही बता रही हूँ। मैंने अपने लिए ये सारा एनालिसिस किया था ताकि मैं एक स्ट्रेटजी बना पाऊँ, तो पूरा ट्रेंड एनालाइज करने के बाद ही आपको मैं ये सब कुछ बता रही हूँ। एंड ऑल्सो गाइज, अभी आरआरबी के दो मेंस हमारे सामने हैं, तो Guidely का कॉम्बो पैकेज आपको मिलता है जिसमें सभी सेक्शन का मटेरियल अवेलेबल है। इवन कई लोग जो हिंदी सेलेक्ट करेंगे तो मटेरियल को लेके काफ़ी कंफ्यूजन है कि कहाँ से करें, इतना ये सच कुछ अवेलेबल नहीं है, तो आपको जो हिंदी वाली प्रॉब्लम है वो भी सोल्व हो जाएगी। एंड जीए एंड कंप्यूटर की लास्ट टाइम रिवीजन में भी आपको ये हेल्प करेगा। And also you can get twelve percent off after applying my code D A twelve. So if you are interested then you can check it. अब मेजर डिफरेंस जो आएगा वो आएगा इंग्लिश एंड जनरल अवेयरनेस से। तो आपने जितने मंथ कवर किए हैं उनकी प्रॉपर रिवीजन करो एंड लास्ट टाइम में, और एटलीस्ट ना फोर मंथ लेके चलो कि फोर मंथ का हो जाए। एंड लास्ट टाइम में बहुत सारी पीडीएफ एंड वीडियोस आ रही हैं, श्योरली बहुत रैंडमनेस आती है जब मन करता है कि ये वाली वीडियो देख लेता हूँ या ये वाली पीडीएफ पढ़ लेता हूँ, शायद मेरा ज़्यादा अच्छा हो जाए। तो ये चीज़ें बहुत फ्रस्ट्रेटिंग हो जाती हैं क्योंकि अभी डेली कोई ना कोई नई पीडीएफ आ रही है, कभी किसी प्लेटफॉर्म की आ रही है, कभी किसी की वीडियोस आ रही है। तो ये सब चीज़ें ना बहुत ज़्यादा मतलब एक रेंडमनेस क्रिएट कर देंगी आपके प्रिपरेशन में, क्योंकि आज तक क्या है आप किसी एक सोर्स को फॉलो कर रहे थे और अभी आप सोचते हो कि ये कर लेता हूँ वो कर लेता हूँ, तो इन सब चीज़ों में एक तरह से टाइम वेस्ट होगा। तो मेरा सजेशन तो यही है कि आपने जो सोर्स आज तक फॉलो किया है उसी सेम पे आप रिलाई करो एंड उसकी दो से तीन टाइम जो है रिवीजन कर लो अच्छे से, वो ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। बट अगर आपने ऑलरेडी उस सोर्स से दो से तीन बार रिवाइज कर, कर चुके हो आप, आपको लगता है कि हाँ भाई एक लेवल आपका मतलब आ चुका है, आपने अच्छे से रिवाइज़ कर रखा है। तो जो ये कैप्सूल वाली या फिर मैराथन वाली जो वीडियो है ना, वो आपके लिए है, तो आपको वहाँ से वो वीडियोज़ करनी चाहिए क्योंकि वहाँ से आपकी अच्छी खासी रिविजन और हो जाएगी, आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा। लेकिन उन लोगों को जिन्होंने अब तक मतलब अच्छे से अपनी वही सोर्स को रिवाइज़ नहीं किया है जहाँ से उन्होंने फर्स्ट टाइम पढ़ा था, तो उनके लिए ये चीज़ें नहीं है, उनको उसी सोर्स को अच्छे से रिवाइज़ करना चाहिए। I hope आप लोग समझ रहे हो कि मैं क्या बताना चाहती हूँ। एंड इंग्लिश पे अभी फोकस करो, सेक्शनल टेस्ट जो है ना वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे लास्ट टाइम में, क्योंकि सेक्शनल टेस्ट से क्या होगा, जैसे इंग्लिश में जो फॉर्मेट आता है, इंग्लिश का जो टॉपिक मेनली पूछे जाते हैं, जिस टाइप के क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, वो सारे आपको सेक्शनल टेस्ट में मिलेंगे। दूसरा क्या है, आपको समझ में आ जाएगा तो जो टाइम मिल रहा है उस टाइम में कैसे कौन से क्वेश्चन को पिक करना है, कौन से क्वेश्चन को छोड़ना, मतलब एक स्ट्रेटजी आपकी बन जाएगी तो, और एक फ्लो भी आपका बन जाएगा। क्योंकि मेनली क्या होता है, हम इंग्लिश से बचते रहते हैं या फिर ज़्यादा रीडिंग नहीं करते, तो अभी लास्ट का जो वन वीक है उसमें अगर आप डेली एक सेक्शनल टेस्ट भी देते हो, उसको अच्छे से एनालाइज करते हो ना, तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। कंप्यूटर के लिए ज़्यादा टेंशन मत लो, इसके लिए अगर आप सिर्फ अरोड़ा एजुकेटर की जो वीडियोस एंड पीडीएफ है वही सब रिवाइज़ कर लेते हो, वो सब कर लेते हो ना, तो उसी से भी आपका काफ़ी डिसेंट स्कोर आ जाएगा। एंड ये मैं ऐसे ही नहीं बोल रही हूँ, मैंने दो से तीन एग्जाम्स में कंप्यूटर किया है और सिर्फ इसी कंटेंट के बेस पे किया है और काफ़ी अच्छा मेरा कंप्यूटर गया है। तो ये टेंशन मत लो कि कुछ ऐसा आ जाएगा जो शायद आपने पढ़ा ना हो, तो अगर आप इतना अच्छे से कर लेते हो ना तो आपका कंप्यूटर बहुत स्मूथली कवर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है मॉक टेस्ट। तो जो मॉक आपने अब तक दिए हैं उनको आप प्रॉपर एनालाइज करो। जैसे आपने पाँच से सात दस जितने भी जिस भी प्लेटफॉर्म से मॉक टेस्ट दिए हैं मेंस के, वो आपको अच्छे से एनालाइज करने हैं। वहाँ से आपको अपनी मिस्टेक्स जो रही हैं वो पॉइंट आउट करनी है, क्योंकि जब आपने मॉक दिया होगा श्योरली आपने कोई ना कोई मिस्टेक की होगी जो आपको बाद में समझ आई है, तो उन सभी जो आपकी मिस्टेक्स रही है ना उनको नोट डाउन कर लो, उनको पॉइंट आउट करो कि हाँ ये मिस्टेक मैंने करी थी जो मुझे नहीं करनी चाहिए। ये सारी मिस्टेक्स निकालने के बाद आप एक स्ट्रेटजी अपने लिए बनाओ कि हाँ जो अभी मैं मॉक टेस्ट देने वाला हूँ उसमें मुझे ये चीज़ें नहीं करनी और ये चीज़ें मुझे फॉलो करनी है। उसके अकॉर्डिंग आप अपनी एक स्ट्रेटजी बनाओगे, क्योंकि जब आप एनालाइज करोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये टॉपिक आपका वीक है, ये आपका स्ट्रॉन्ग है, तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है। जैसे फॉर एग्जांपल क्रिटिकल रीजनिंग ही लगा लो, तो क्रिटिकल रीजनिंग के अगर सात से आठ क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि इन्फेरेंस वाला आपका स्ट्रॉन्ग है, कोर्स ऑफ एक्शन आपका अच्छा है, तो वो वो आपको क्वेश्चन करते हैं, बाकी के क्वेश्चन आपको नहीं करने क्योंकि वो आपके हमेशा गलत हो जाते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको इस तरह से एनालाइज करनी है। उसके बाद ही एक आपको अपनी स्ट्रेटजी बनानी है कि कैसे रीजनिंग को अटेम्प्ट करना है, कैसे क्वांट को अटेम्प्ट करना है। I hope आप लोग समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहती हूँ। तो ये चीज़ें आपको करनी है लास्ट टाइम में। बाकी अभी जो लास्ट का टाइम बचा ना उसमें आपको कॉन्फिडेंस बना के रखना है, क्योंकि यही लास्ट टाइम में कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा काम आता है। क्योंकि इस टाइम में पता है क्या होता है, बहुत ज़्यादा एनजाइटी हो जाती है, पीक पे रहती है एनजाइटी, ऐसे मतलब बार बार ख्याल आता है कभी ये लगता है कि पता नहीं क्या रह गया, कभी लगता है करंट अफेयर रिवाइज नहीं है, कोई नया क्वेश्चन देख लेते हैं तो लगता है कि ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं। मतलब बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में घूमती रहती हैं। तो इस टाइम सिर्फ एक ही चीज़ आपको हेल्प करती है कि आप कॉन्फिडेंट रहो और अपनी प्रिपरेशन पे भरोसा रखो, जो आपने आज तक पढ़ा है, जो मॉक आपने लगाए हैं, और इसके साथ ही आप मल्टीपल रिवीजन करो, जैसे करंट अफेयर की और बाकी जो मॉक टेस्ट वगैरह कैसे एनालाइज करने हैं वो मैंने आपको बता दिया। So I think this video helps you, की हेल्प होगी इस वीडियो से, आपको कुछ चीज़ें समझ में आएगी और बाकी आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। जो चीज़ें मैं करने वाली हूँ, जो चीज़ें मैंने एनालाइज करी है वो सारी मैंने आपको बता दी कि कैसे क्या कुछ मैं कर रही हूँ। बाकी सबकी अपनी अपनी प्रिपरेशन होती है, सब कुछ अपने अकॉर्डिंग करते हैं, तो वो सब चीज़ें आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। So okay guys, take care.